नमस्कार स्वागत है आपका आप देखने हमारी कास पेशकर्ष लीगल हेल्प लाइन और मैं हूँ आपके साथ अनन्त इस देश का लोकतंत इस देश के खूबसूरती का एक अभिन अंग है जहां जनता का जनता के लिए जनता द्वारा शासन के एक सूतर पर चलते हुए हर एक नागरिक को समानता के साथ सुच्छा से जिने का अधिकार दिया जाता है लोकतंद्र की आत्मा सभधानों कहा जाना गलत नहीं होगा और इसी स्मविधान का प्रियेमबल यानी स्मविधान की परिस्ताबणा भी समाच के हर व्यक्ति के लिए समता और न्याइ की बात करता है कानून हर समस्या के सही प्रारूप में समाधान के मौजूद है लेकिन सही जानकारी ना होने या कानूनी पेचीद्गी के चलते समाज को एक बड़ा हैसा सही समय पर न्याय हासिद करने में असमर्थ महसूस करता है और इसी अंदरों खत्म करने के लिए इंडिया लीगल रिसर्च फाउंडेशन के लीगल इनिशेटिव लीगल हेल्प लाइन में हम यह मौजूद है आपके हर कानूनी समस्या में आपकी बहतर साहता के लिए हमारा उदेश है कि किसी भी तरह की कानूनी रचन के दौरान आपके साथ हम खड़े हूँ आपकी कानूनी साहता के लिए और इंडिया लीगल रिसर्च फाउंडेशन इस लीगल हेल्प लाइन के जरीए आपकी कानूनी समस्याओं के लिए निशुल कानूनी साहता के साथ मौजूद है जो नमबर आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए दे रहे हैं अपकी कानूनी साहता के लिए हमें फोन कर सकते हैं स्ट्ट पर नमबर आपके लगाता है इन नमबर पर फोन कर के लिए हम तक जुडिये और बहतर कानूनी साहता हमारे तरफ से आप तक जरूर पहुँचाए जाएगी और आज हमार साथ सुप्रीम कोड अधिवक्ता सश्मिता त्रफाठी मौजुद है सबसे पहले में आप से जाना चाहूँगा कि जब किसी महिला के साथ घरलू हिंसा होती है तो कौन सा कानून है जो उसको सुरक्षत संलक्षत करता है देखिए पहले महिलाओं के साथ इस तरह होता था कि घर पे बैठे उनके साथ इतनी अत्याचार होते रहते थे वो इतनी प्रताडित होते थे कि आवाज उठाने के लिए भी उनके पास कोई ताकत नहीं था कौन सहारा बनेगा घर छूट जाएंगे बच्चे छूट जाएंगे बच्चे अपने पले बड़े कैसे रहेंगे लेकिन ये 2005 से जो सुप्रीम कोड ने एक कानून बनाया कि महिलाएं जो घर पे रहके प्रताडित होते हैं जो उसी अत्याचार का सिकार बने हुए होते हैं उनके लिए एक कानून बना दिया गया कि आप आगे से इस समाज में पिछरे बर्ग में नहीं खड़े हुए मिलेंगे सबको और आपके लिए एक कानून बना दिया गया जिसके लिए आपको खुद आवाज उठाना पड़ेगा कि मुझे क्या क्या चाहिए आपके लिए लड़ने वाला कोई नहीं है जब तक आप आवाज ना उठाए इसलिए सुप्रीम कोड ने ये कानून बनाया जो महिलाएं घर प लोग रहते हैं उनके द्वरत जो प्रताडित होते हैं उन्हीं के लिए ये कानून बनाया गया है ताकि ओ महिलाएं आगे आए आबाज उठाएं कानून में सहरा उनके लिए बाकाइदा है लेकिन इस चीज को आगे बढ़ने के लिए एक सपोर्ट भी तो जरुवत है जो पड़े लिखे हैं अनपड़ भी इसी के साथ फैंगर यही इसी तरह एक मेडियार इस तरह एक चानल के लोग है जो हम लोग यहां बैठे हैं आपको आगे आने की ताहरा देने की हाथ कोट का सारा लेते थे पड़ोसी को बोलते थे मम्मी को बोलते थे इस कानून के तहट मा भी बेटी के लिए एक केस लेके कोट में जा सकते हैं वहाँ पे क्या होता था कि केस करना पड़ता था बगए उनको काउंसिलिंग करनी पड़ती थी लेकिन ये सारी चीजे बदलते से लेके 2016 तक इस कानून में एक काफी बदलाव हुआ है वो बदलाव क्या है कि जो मैलाएं घर पे रुपती हैं जो रहते हैं उन्हीं के लिए कानूनी अधिकार तो है कि आप कोट में आओ जो भी घरलू इंसास से प्रताडित हो रहे हो आप इभी निप अगर आपकी हस्बे correspondsद आपको बरे भले भी बोलते हैं जैसे कि आप काले हो तो रोज ये टौन्ट बाजी करना भी आपके लिए एक बहूत गला मतलब गड़ चीजह आपको तो बुरा लगता हो होता है और वो अपने आपको comfortable feel नहीं करता कि मुझे क्या जिन्दगी मिली है मैं तो अनपड़ हूं मेरी शादी हो गई बच्चे हो गए पती तो रोज ताना मारते हैं बच्चे बड़े हो जाएंगे मेरा कल को क्या क्या पती मुझे रोज दाना मारते रहेंगे क्या मैं रोज इस तरह प्रताडं सेती रहूंगी नहीं उनके लिए उनको सहरा लेना पड़ता था कि मां की दोस्त की भाई बेहन की कि बहुत आज मुझे बचा लो लेकिन लेखिन इस कानून को जानना एक बहुत बड़ी चीज हो गई है आज की डेट में क्या जानना है कि छोड़ी चोड़ी बात में हम बोलेंगे वामी आज चलो हमें के सदाल ना ये कोई बैवाहिक जीवन की समाध्धान भी नहीं है। उसके लिए हमें काफी सहना पड़ता है, साकिरफाइस करना पड़ता है, कि एक मैरिटल लाइफ को हम किसी तरफ जी जाओंगा कि डिमस्टिक वाइलन्स की जब बात आती है, कैसे सरफ शाररी के तौर पर जो मारपीट की जाती मानस्तिक तर से बोलना, डावरी नहीं लेना, काला गोरा रंग के बारे में बोलना, अनपड तुम पड़ी लिखी नहीं हो, इस तरह की चीज़ें भी फिजिकल, मेंटल, क्रुएल्टी जो मिलता है, डावरी नहीं लाना, यह सारी इंक्लूड होता है घरेलू हिंसे मामले म और उसके लिए हमें काफी सारे चीज़ें भी करना पड़ता है, जैसे की काउंसिलर्स के पास जाने पड़ते हैं, परोसी से सलाह लेने पड़ते हैं, इसका हल कोट में तो है, लेकिन यह जो कानूनी प्रावधान है, क्या उसका फायदा हम पुरी तरह उठा सकते हैं, कौन हमें सहरा देगा, कौन हमें गाइड करेगा इस चीज़ के लिए, छोड़ी छोड़ी बात के लिए हम कानून का दर्वाजा खटखटाने नहीं जाएंगे, आज की डेट में इस कानून का इतना मिस्यूज हो चुका है, इतना मिस्यूज हो चुका है, इसके लिए हमें कानू बदलाओ की भी आगई बारी मिस्यूस के बारे में इससे पहले मैं जानना यह चाहूंगा आपसे कि अगर किसी महिला के साथ इसा ऐसा कुछ होता है डुमेस्टिक वाले सोता है घर्लों हिंसा होती है तो पहला कदम में वो क्या उठा सकती है क्या पुलिस थाने जाकर ही रिप इसके लिए अगर सच में सच में आप उस चीज की एक कल्प्रीट हो आप आपके साथ यह मतलब घरे लिए इंसा हुआ है पहले आपको एक कदम उठानी पड़ेगी सौन नमरे पर आपको कॉल करनी पड़ेगी पुलिस की साहता लेनी पड़ेगी आपको कोई मार रहा है ममी पापा को तो फोन करेंगे अपनों को तो फोन करेंगे उसके साथ पुलीस के पास एक कॉल जाना जरूरी है जरूरी नहीं आप ठाने में जाओ और अपनी कंप्लेन लिखवाओ जरूरी यह है कि आपको एक कॉल करना जरूरी है और उस कॉल में बाकाइदा मैं बोल रही हूँ कि उस कॉल में आपका होना चाहिए कि मेरे पती मुझे मार रहे हैं या मेरे साथ ये घरली हिंसा हो रहा है आप आईए विकोज ये जो चीजे आप मुँ में बोलोगे उस सौन नंबर की रिकॉर्डिंग भी होती है किस ग्राउंड पे आपने सौन नंबर पे भी कॉल कि धान दीजेगा जब भी पुलिस को इस घरली हिंसा में प्रताडित महिलाए फोन करे प्लीज उस चीज को बाकायदा उसमें बताईएगा जरूर कि मेरे साथ ये हिंसा हो रहा है और आप मेरे पास आईए और पुलिस वाले आपको पुछेंगे आपका अड्रेस क्या है पु सारे चीजें जिनको फोन करने से भी वह आते हैं लेकिन आपकी फर्स्ट प्रायरिटी बनती है कि आप पुलीस का साहता पहले ले और आपकी कंप्लेन के लिए आपको थाने की जाने की जरूत नहीं है आप वहीं पुलीस से कंप्लेन लिखाए अगर सारी रिक रूप से अपनी टीवी की वाले पहले समर्वाना बंद कर लिजे ताकि बैठे तरीके से आपकी बात हम दोग सुन पाएं जी जी और एक दो विबांट ने रिकार्ड गुम कर दिया और जोटी करते हुए जोटी टाइम के तंखाय नहीं दी हुम के बाद थर मुझे रिकार्ड घंक पने के बाद इसको परकुऊशन ही दूसरा, जिस प्रोमोशन पर था उसको देचिक आफना उससे ये रिए रिकार्ड गुम कर दिया रिकार्ड कर दिया जी जो केस आपके साथ हुआ है जो घटना हुई है इसके लिए कोई शिकायत आपने दर्श की भी है कि अदालत में किसी थाने में विभाग में के लिए शुप्रीम कोट में विए इसाथ हुआ हुआ जो कि लार्प içंट का Assist?". कि आपके अभी तक जितने में कारवाई रही है आपने जो भी शुक्राइब कोट में गए विभागी कारवाई भी रही है इस मामले में वह तमाम कागजाद जितने भी अभी डॉक्यमेंट्स आपके हैं उनके कौपी वाप पहले हम तक भीज़ दीजिएगा उसक्त हम लोग बहतर स्थिती में हो पाएंगे कि किसी भी तरीके से कोई विसायता कर पाएं कि पहले केस को सही तरीके सका हर एक डायमेंशन समझना हमारे बहुत जरूरी हो जा रहा है आप काम तक जुड़ने के लिए और इस वक्त हर दोई से सतीश हमारे दर्शक में जुड़ चुके हैं सतीश अपनी बात आप रखे कैसे आपके साथ हम लोग कर सकते हैं जी सतीश जी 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 तो बहुत परिशान है तो उसके लिए कोई सतीश बिल्कुर इस मामने में आपके साहता की जा सकती है लेकिन पहले जो अपने बता है कि जो केस उसमारे वे डाला गया है तो केस की नोटिस के कौपी आपके आप तक भी पहुंची होगी तो कौपी पहले आता हूं कि जो कहा गया है कि वड़ो को ये उसके उपर परगाकर के पुरन विवाहित है और उसको घर से निकाल ले गया संपति कभजानी कोशिश की जा रही है तो विड़ो के पास अधिकार क्या रहता है कैसे अपनी बात को आगे पहुंचा है लेकिन वह कानूनी प्रावधान के लिए उसकी केस को पर्टिक्लरी देखना जब तक यह डॉकुमेंट्स इसके पास नहीं देखा जाएगा विड़ो राइट्स के बारे में थोड़ा बहुत बोलना आपके पर्टिक्लर एक इससे परसिनल केस आपका जो है वह सेपरेट केस बन जाता है उसके लिए कानून में प्रवधान है यह आपको मैं दाबे के स आप बोल सकती हूं आप यह पेपर बगरा जो भी है जो भी डॉकुमेंट्स इनके पास है यह तो एक ऐसा चानल है मैं पहली बार देख रही हूं कि यहां कानूनी सलाकार भी हैं मदद करने वाले भी हैं आप एक काम किजिए आपके इतनी पड़ोसी को आप इतनी मदद करन कि आपकी राइट की सबसे आपको क्या-क्या देया जाना चाहिए या आपको क्या-क्या मिलेगा क्या महिला का अधिकार होता है बिल्कुल पहली बात तो हमें थाने में जाने की जरूती नहीं है जैसे ही हम कॉल करेंगे कि यह हमारी कंप्लेन में लिखा जाएगा कि में घरली इंसा है मेरे साथ इमार पिटा ही हुई है या मेरे सस्वराल वाले मुझे यहां से निकाल रह और आपकी कंप्लेन लेने के बाद जो भी जितने भी फिजिकल मेंटल आपके साथ क्रूइल्टी हुआ है उस क्रूइल्टी को आपनी कागज में लिखेंगी लिखने के बाद आपको एक मौका पढ़ने का भी दिया जाएगा और उसको पढ़ने के बाद आप उनको बोल सक कि हाँ ठीक है जब तक आप हाँ करेंगे तब आपकी सिगनेचर इसमें लिया जाएगा अगर फिर उसके बाद ही आपका मेडिकल होगा अगर ऐसा एक क्रिमिनल केसे से सपोज आपकी मारपटाई खुब हुई है खून निकला है मेडिकल होना जरूरी एस्टीज लगना है हर एक थाने में हर एक थाने में एक महिला होती है पोलीस ऑफिसर जो आपकी मदद के लिए वहां रखा जाता है और वो लोग आपकी मेडिकल तक पहुंचाना आपसे सारी मेडिकल रिपोर्ट लेना और डॉक्टर से लेना और जो भी आपकी कंप्लेन है वह लिखवाने की जिम्यदारी उनकी है बागे मेंटरेंस की बात करता है स्वाश्मिता जी तो मेंटरेंस के को लेकर कि क्या अधिकार महिलाओं के रहते हैं देखें मेंटरेंस जहां तक डूमस्टिक वालेंस की मैं थोड़ी से चीज़ आपको छुड़ी सी जीज़ित बताऊंगी पांच जहां तक घरेलू इंसा मामला डिस प्रोब्टेक्शन अब वुमेंन डॉमस्टिक वालेंस आक्ट की तेहत यह फैसला होता है आप पती के साथ रह के भी आप अपना मेंटिनंस ले सकते हैं लेकिन उसके लिए वही बाली बात होती है जब तक आप चाहेंगे नहीं म साहर निकलेंगे नहीं आपको कुछ नहीं मिलेगा पती तो कमाता है लेकिन उससे कैसे तो हमारी थो हमें लेनी पड़ेगी हमारी हाइट राइट तो हमें बोल के लेना पड़ेगा कि मैं आपकी अरधांगी नहीं हूँ इस घर को चलाने के लिए मैं आपकी एक घर में एक की छट के नीचे हूँ आज मुझे मेंटेनंस की जरूरत है आप मुझे मेंटेन करोगे इसके लिए बिल्कुल पती के दूर जाने की कोई जरूरत नहीं है आप अपनी हस्बेंट के साथ रहके अपना खर्चा बच्चों का खर्चा सबका खर्चा आप ले सकते हों डुमस्टिक वालस के अंतरगत हम यह भी देखते हैं कि रफाज जो महिला होती हैं को घर से बाहर भी निकाल दिया जात हैं कि हमें बिल्कुल राइट टूरेसिदेंस मुझे चाहिए मेरा राइट है अगर आपके नाम के कोई घर है उस घर में रहने का हक मुझे है अगर नहीं है सपोज पती के नाम का कोई घर नहीं है यह राइट उसके बाद बनता है कि बाहर आपकी पती आपको घर लेके बा आपके लिए बनेंगी आपके लिए ही होगा एक रेस्टिटूशन ऑफ कॉंजीगल लाइट के बारे में हम पढ़ते हैं कि वो दरसमा समझा चाहँगा कि क्या होता है इसका दोनों तरफ का किस्सा है रेस्टूशन ऑफ कॉंजूगल राइट डाट इस ऑन हिंदू मैरेज आक हैं कि इस चीज़ में ऐसा है इसका एक यूस भी है एक एक जुस्ञा मुझे रखता है मुझे लेने के लिए आ कि मुझे ले जाओ वो कानून की इसाब से ऐसा नहीं घर वाले बेट के फैसला कर दिया कानून की नजर से जो भी टॉम्सन कंडिशन हम लोग के बीच में होगा जो भी प्रताडना होगा वो सब बाहर निकालने के बाद मुझे आप घर लेने की लिए आओ लेकिन आज कल यह है तो यह तो यूज है पहले तो इसकी फर्स्ट यूज होता है कि लेडिस पहले करते थे मेरे पती मुझे लेने नहीं आते कानून मेरा सहारा बने और मैं अपना घर जाना चाहते हूँ नाओडेज यह क्या होता है यह मिस्यूज हो गया है पती पहले तो पती को बाहर से निकाल देते हैं माइके बेज देते हैं जैसे ही दो तीन महीना हो चुका उन्होंने एक दिमाग से लगा दिया कि रेस्टिशन अप कंजूगल राइट क्यूंकि एक लीगल प्रोसीजियूर इससे स्टार्ट हो जाता है कि सेक्शन नाइन मैं अपनी पत्नी को लेना चाहता हूँ वह आना नहीं चा साथ सबके साथ संबन्द बना के रखो लेकिन यह मिस्यूस कि सैंगल से होता है कि हम उसको सेक्शन नाइन में बुला रहे हैं वो नहीं आता है जैसे ही जी मैं लोटूंगा आपके बास मैं इसको श्री नगर से माजिद हमारे दर्शक हम दो जोड़ चुके हैं माजिद आपकी जानकर आपकी समस्या जानकर आपकी कार्नेवन क कारूने के प्रतारित होते हैं वो तुरंट जाके क्या करते हैं एक केस डाल देते हैं केस डालने के बाद उसमें जो महीला कोट की अधिकारी होते हैं जो जस्साइबा होती हैं वो क्या करते हैं ना एक प्रोटेक्शन अफिसर को आपके साथ अपोइंट कर देती हैं वो ही आक्ट के अंतरगत है मैं ज़ादा सेक्शन्स बगेरा नहीं बोल रहे हूँ बट इसकी प्रावदान है आप खुद याद नहीं रख सकते तो यह प्रोटेक्शन ऑफिसर की क्या काम होता है वो पढ़ी लिखी होती है और वो आपकी मदद के लिए कोट उनको अपॉइंट करती है कि क्या-क्या इनके साथ इस महिला के साथ जो भी घरली हुंसा हुआ है जो भी प्रत के लिखी हुआ है कहा कहा मारा मेंटली टॉर्चर होते है मानसिक्स तर से किस हद तक वो लोग प्रतारित है वो बोल नहीं सकते जैसे कोई प्रोटेक्शन ऑफिसर क्योंके प्रोटेक्शन ऑफिसर्ट केसी यह महिला आपके घर तक जाएंगी आपसे फेरिफाय करेंगी कि क क्या कि चीज़ें आपके साथ हुआ है कब से हो रखा है क्या इस चीज में किसी अडोस-पडोस से पता चला है किसी घरवालों को आपको पता है आपने information दी यह सारी बाते और इस चीज़ की protection officer की जो court appoint करती है इसकी भी एक in person जो लोग सच्चे हैं जो सच में प्रताडित हैं उनी के लिए जानने के लिए protection officer जानता है protection officer investigation में एक important role play करता है और महिला के साथ जस्टिस होना होता है उसके लिए बहुत important key होता है बहुत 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 शुक्रिया आपका शो में शामल होने के लिए बहुत जानकारिया इस बारे में महिलाओं को देने के लिए और ताकि वो सशक्त रूप से महिलाएं अपना जीवन नियापन कर सके इंडिया लिगल सच फांडेशन के इनिशिटिव लिगल हेल्प लाइन का हिकमात रुप देश यही है कि समाज के हर वर्ग के वो लोग जो किसी ना किसी समस्या के वज़े से सही समय पर नयाय हासर करने में असमर्त महसूस करते हैं के लिए हम यहां मौजूद हैं आपकी हर तरह की काणोरी समस्या में आपके बैतर और निश्र काणोरी साहता के लिए मुस्कार